अगर आप एमसीयू फ़ैन है तो आपको पता ही होगा कि Gorr the God Butcher अब हमें एमसीयू की मूवी में देखने को मिलेगा। वैसे देखा जाए तो गौर मार्वल कॉमिक्स में Thor का मेन विलन है, इसलिए वो Thor की आने वाली मूवी Thor फोर यानी Thor लव एंड thunder में देखने को मिलेगा। अब देखना यह है कि गौर की कॉमिक वाली ओरिजिनल स्टोरी ही मूवी में दिखाई जाती है या फिर कुछ अलग दिखाया जाता है। आज मैं बात करने वाला हूँ Gorr the God Butcher की कॉमिक बुक वाली ओरिजिनल स्टोरी के बारे में कि आखिर गौर का नाम Gorr the God Butcher कैसे पड़ा। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो hello friends, welcome to my YouTube channel super task और मैं हूं प्यारा टास्क मास्टर। कहानी की शुरुआत होती है एक बहुत ही दूर के प्लेनेट से, लगभग आज से तीन हज़ार साल पहले। इस प्लेनेट पर चारों तरफ तबाही मची हुई है, भूखमरी, भूकंप, बाढ़ और बाकी बहुत कुछ। मतलब ये प्लेनेट पूरी तरह से तबाह हो रहा है। इस प्लेनेट पर बस एक ही कबीला जिंदा है जो कि जिंदा रहने के लिए पूरे प्लेनेट पर इधर से उधर घूम रहा है और यहाँ अलग अलग तरह के जंगली जानवर भी मौजूद हैं। इस कबीले के लोग बहुत ही धार्मिक हैं, वो इतने बुरे हालात में भी भगवान को मानते हैं। अब इस कहानी का हीरो कहो या विलन, पर इसी कबीले का हिस्सा है गौर। गौर के बचपन में ही उसके सामने उसके माता पिता को जंगली जानवर मार देते हैं और जब वो बड़ा होता है तो उसकी पत्नी एक भूकंप की वजह से मर जाती है। फिर उसके बच्चे उसके गोद में ही भूख प्यास से मर जाते हैं। अब गौर के पास कोई नहीं है जिसे वो अपना कह सके, तो वह दुखी हो जाता है। और फिर एक दिन वो अपने कबीले वालों को गुस्से में आकर कह देता है कि तुम्हारा गॉड बहुत ही मतलबी है, वो बस अपने बारे में सोचता है, हमारे बारे में नहीं सोचता। अगर वो हमारी परवाह करता तो आज हम इस हालात में नहीं होते। ये सब सुनकर धार्मिक कबीले वालों को बहुत गुस्सा आता है। गौर वो फिर गौर को अपने कबीले से बाहर निकाल देते हैं। गौर को कबीले से बाहर निकालने के बाद गौर जिंदा रहने के लिए प्लेनेट पर इधर से उधर घूमने लगता है, भटकने लगता है। उसके साथ कोई ना होने के कारण वो मरने के हालात में आ जाता है। वो मरने की कगार पे ही होता है, तभी उसे आकाश में दो गॉड लड़ते हुए नजर आते हैं। उसमें से एक ने गोल्डन कलर का सूट पहना है तो दूसरे ने ब्लैक कलर का सूट पहना है। उसमें से जिसने ब्लैक कलर का सूट पहना है वो नल है, जो कि डार्क वर्ल्ड का गॉड है। वैसे देखा जाए तो नल नल एक विलन है। नल ने अपनी परछाई से एक हथियार बनाया है जिसे हम नेक्रोसॉट के नाम से जानते हैं। नेक्रोसॉट एक बहुत ही पावरफुल हथियार है। नल ने हजारों साल में कई गॉड को अपने हथियार की मदद से मार डाला और ऐसे में ही उसका सामना एक दिन army of gold armour god से हुआ। यहाँ यहाँ भी उसने सबको मार दिया, लेकिन आखिरी बचे गोल्ड आर्मर गॉड ने उसे अपने भाले से बुरी तरह घायल कर दिया। फिर लड़ते हुए गौर के सामने जा गिरे। दोनों की बुरी दोनों बुरी हालत में घायल थे। नल बेहोश हो चुका था और गोल्डन आर्मर गॉड ने गौर से मदद मांगी। ये सब देख के गौर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। वो बोला, जब मुझे तुम लोगों की मदद चाहिए थी तब तुम लोग कहाँ थे? फिर गुस्से में गौर ने पास में ही पड़े नल का नेक्रोशॉट उठाया और उस गोल्डन आर्मर गॉड को मार दिया। और गौर के पास नेक्रोशॉट था, इसलिए वो बहुत ही पावरफुल हो गया। और उस दिन से गौर ने कसम खाई कि वह उस हर गॉड को मार देगा जिसने उसकी प्रार्थना नहीं सुनी। गौर अब अपने एक सफ़र पर निकल पड़ा। वो उन सारे गॉड को ढूंढ रहा था जिसने उसे, जिसने उसके प्लेनेट को बर्बाद किया, जिसके कारण उस, उसने अपनी फैमिली को खो दिया। जैसे डर का गॉड, भूकंप का गॉड, ब्लैक का गॉड, ऐसे बहुत सारे गॉड उसने एक एक करके हज़ारों गॉड को मार दिया। इस तरह उसका नाम पड़ा गॉड द गॉड बुचर। ऐसा करते हुए कुछ साल के बाद उसका सामना हुआ तूफान के देवता यानी हमारे Thor से। फिर इन दोनों की फाइट बहुत ही लंबी चली, जिसमें टाइम ट्रेवल और Thor के अलग अलग टाइम के तीन वर्जन हुए और आखिर में Thor ने Gorr the God butcher यानी कि गौर को मार दिया। Thor और गौर की फाइट की कॉमिक में बहुत ही पेचीदा और लंबी स्टोरी है, लेकिन यहाँ मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया। गौर को मारने के बाद Thor को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि गौर जो भी कर रहा था उसका वो सही कर रहा था कि गलत कर रहा था। गौर के साथ जो भी उसने किया उसने वो सही किया कि गलत किया। Gorr the God butcher का रोल प्ले करने वाले हैं क्रिश्चियन बेल, जो कि पहले बैटमैन द डार्क नाइट में बैटमैन का रोल प्ले कर चुके हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और वीडियो ज़्यादा अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले कि Gorr the God butcher कौन है। तब तक के लिए टेक केयर, धन्यवाद।